नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। ओएमआर का लुक शायद आपने पहले कभी देखा हो, पर UPSC के ओएमआर का लुक जो पहली बार अटेम्प्ट देने जा रहे हैं आपके सामने ऐसा कुछ ओएमआर आपके सामने आएगा और ये UPSC की वेबसाइट से ही हमने निकालने की कोशिश की है। और यहाँ पे कुछ कॉमन मिस्टेक्स है जो UPSC को पता है कि लोग कर रहे हैं, उसे सावधानी बरतीगा। आइए चर्चा करते हैं। पहला बहुत बड़ा कॉमन मिस्टेक है कि देखिए, ये UPSC के वेबसाइट पे मिला कि ये बहुत कॉमन मिस्टेक है, encoding booklet series by candidates. अब यहाँ पे ये वाला जो कॉलम आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे बुकलेट सीरीज है जिसपे गोला करना होता है ओएमआर पे और ऊपर लिखना होता है। इन्होंने ए लिखी है और नीचे गोला ए पे किया है, बिल्कुल सही है। इन्होंने ए तो ऊपर लिखा है पर नीचे सी में गोला किया। अब इनका जब ओएमआर में जाएगा तो ये सारा आंसर टैली करेगा सी के बुकलेट सीरीज के हिसाब से सारे आंसर्स आएंगे, तो सब उल्टा नीचे हो जाएगा। तो आपने को याद रखना है, अगर ऊपर ए है तो नीचे भी सी भरना या ए भरना है, अगर ऊपर सी है तो नीचे भी सी भरना है। अच्छा, कुछ लोग वहां परेशान होते हैं कि सर ओएमआर, देखिए पहली बार ओएमआर जो भर रहा है वो स्वाभाविक सी बात है परेशान होगा। तो सेंटर लिखा है, सब्जेक्ट लिखा है, booklet series, subject, roll number. ये सब्जेक्ट आपके एडमिट कार्ड में ही होता है, रोल नंबर आपके एडमिट कार्ड में ही होता है। बुकलेट सीरीज जैसे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिले उसके ऊपर लिखा रहेगा ए है, बी है, सी है, डी है, आप वहां भर दें। सेंटर पे बिल्कुल परेशान मत होइएगा, ये जो जगह आपको खाली दिख रही है ना, आपको यही भरना है ऐसे करके। तो whatever your school name comma, उस सेंटर का एक कोड होगा, वो यहीं पे सब भर दीजिएगा नीचे की तरफ लेकर। सब्जेक्ट में कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पेपर वन पेपर टू आपके दो ही सब्जेक्ट है, वही आपको यहाँ पे डालना है। तो आप वहां पे परेशान ना हो, चिंतित ना हो, बहुत आराम से इसको भरिएगा और ये गलती नहीं होनी चाहिए। दूसरी गलती हम आपको दिखाएं, एरर क्या हुआ है, encoding not done by the candidate. अगर आपने यहां पे बुकलेट सीरीज नहीं भरी है तो आपका पूरा का पूरा जो मेहनत है वो खराब हो जाए। तो आपको यहां पे बुकलेट सीरीज जरूर डालनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आपका ओएमआर ठीक से इवैल्यूएट हो सके। यहां पे विशेष करके ध्यान दीजिएगा। तीसरा मिस्टेक आपको दिखाते हैं, encoding subject code and roll number के ऊपर। Wrong encoding of subject code और रोल रॉन्ग नंबर, अगर रोल नंबर भी आपने गलत लिख दिया, सुनिएगा बहुत गौर से। मेरा सब्जेक्ट है अगर जीरो टू और मैं जीरो टू पे मार्क कर रहा हूं, बिल्कुल सही कर रहा हूं। मेरा सब्जेक्ट मान लीजिए है जीरो टू सब्जेक्ट कोड और मैं यहां जल्दबाजी में जीरो और वन मार्क कर दिया। पहले मुझे जीरो करना चाहिए था, मैंने जीरो तो किया पर आगे में मैंने वन पे कर दिया, गलत हो गया। अब आपकी कॉपी जब जा रही है, अभी सोच रहे हैं ये जीरो वन कोड उठाया ओएमआर की मशीन, अब जीरो वन के हिसाब से आंसर टैली कर रहा है, हो ही नहीं सकता, गलत हो जाएगा। और कई बार लोग जल्दबाजी में रहते हैं, यहां पे बिल्कुल सही से रोल नंबर को अंकित किया गया है, ऊपर रोल नंबर है, नीचे देखिए zero eight one four eight four five. यहां इन्होंने क्या किया है, जीरो के नीचे फिर जीरो भर दिया, पता नहीं किस खुशी में फिर भर दिया है। तो कई बार लोग परेशान हो जाते हैं। तो आप एक काम करिएगा, बहुत इम्तिनान से, आराम से, समय रहता है, जीरो भरना है, पहले ढूंढिए इस रो में, इस कॉलम में जीरो कहाँ है, ये जीरो रहा। अभी कॉलम छोड़ दीजिए, अगले कॉलम में आइए एट, देखिए एट कहाँ है। आप आराम से धीरे धीरे देखकर भरें, बहुत समय रहता है। omr sheet आपको पहले ही दी जाती है, गलती मत करिएगा, क्योंकि अगर गलती हुई तो नंबर सब मेहनत आपकी यहीं पे खत्म हो जाएगी। अगला, कुछ ऐसे मिस्टेक्स भी देखने को पाए गए हैं जहां पे अब ये ओएमआर है मेरा, कुछ लोग बड़े धुरंधर, अब वो सोच रहे हैं कि सर अब यहां तो भर ही दिए हैं, कहीं और भी भर दो ओएमआर में, हम लिखेंगे ओम नमः शिवाय, कुछ भी लिखेंगे, कोई भी एक चीज लिखेंगे। अब लोग क्या करेंगे, यहीं पे ओम मनाने लगेंगे, यहीं पे भरने लगेंगे। अरे भैया, ये ओएमआर का वो एरिया है जहां मशीन डिटेक्ट करती है कि ओएमआर ठीक से लगा है कि नहीं। मशीन ओम पढ़कर क्या करेगी, उसको समझ में नहीं आएगा ओम। तो आप यहां पर अपना कुछ भी आर्टिस्टिक जो आपको दिखाना है कि आप बड़े कलाकार हैं, ये कलाकार यहां नहीं, यहां दिखाइए, ओएमआर में गोला भरने में दिखाइए, और गोला पूरा भरिएगा, ऐसा नहीं बस बाउंड्री बना के छोड़ दिए, बीच में एकदम सन्नाटा पड़ा है, ऐसा नहीं करना। आपको पूरा गोला सही से भरना पड़ेगा। तो जो गोला भरने का सही विधि है, देखिए पूरा इन्होंने भरा है, मुझे बीच का सफेद पार्ट नहीं दिखना चाहिए अगर मैं गोले को छूता हूं तो, और साइड में कोई भी मार्किंग नहीं होनी चाहिए, याद रखिएगा, साइड में कोई मार्किंग नहीं हो। अच्छा, क्योंकि गर्मी बहुत प्रचंड पड़ रही है, पसीना भी स्वाभाविक सी बात आएगा, आप एक रुमाल जरूर रखिएगा। कई बार कुछ लोग क्या करते हैं, पेपर सॉल्व करते ओएमआर इसमें दबा लेते नीचे। अब जब तक आप ओएमआर भरेंगे, पसीने ने तो ओएमआर को पहले ही भर रखा है, सब मिटने लगता है। कोशिश करिएगा एक रुमाल जरूर रखिएगा, और आपका ना पानी गिरे ना पसीना लगे उसके ऊपर, ताकि वो अपने जिस ब्यूटी में आया उसी ब्यूटी में जा सके। आपको टॉप करना है उसको। अगला देखिएगा, अच्छा यहां पे इन्होंने क्या किया है, candidate should encode bubbles completely while making response. अब ये देखिए, इनका मन नहीं था, इन्होंने चालू किया सी को रंगना और सी को आधा रंगा है। इन्होंने ए भरा, ए को बस एक गोला लगा दिया, भाई तू पढ़ ले। ऐसे आपको बिल्कुल सटीक पूरा भरना होगा। याद रखिएगा, ओएमआर को अगर आप आधा भरते तो ओएमआर मशीन उसको पढ़ती नहीं है, आपका आंसर बर्बाद हो गया, निगेटिव और हो जाएगा अगर वो गलत आप मार्क करना चाह रहे थे तो। अच्छा, अब आपका पेपर चालू हो चुका है। अब लिस्ट आती है जिसको कहा जाता है स्कैनेबल अटेंडेंस लिस्ट। आपके पास एक लिस्ट आएगी ऐसी, ये ऐसी दिखती है, इसमें आपका नाम, फोटोग्राफ, रोल नंबर सब लिखा होगा। ये एग्जामिनर्स ले लेकर आप तक आएंगे, या फिर कॉमनली एग्जामिनर क्या करते हैं कि ये कॉपी एक रख देंगे आपके सामने, बोलेंगे भाई पीछे पास कर देना, और लोग पास करते रहते हैं। जिनको एक्सपीरियंस है उनको बहुत दिक्कत नहीं होती यहाँ पे, पर जिनको पहली बार आ रहा है ना उनका धक धक भी बढ़ा रहता है। सुनिएगा बहुत गौर से, ये ऐसा कुछ आता है, मतलब इस पूरी लिस्ट में एक नाम होगा, आपका रोल नंबर होगा। अब यहां पे बड़ा इंपॉर्टेंट है मुझे करना, आपको प्रेजेंट एब्सेंट मार्क करना होता है। तो आप प्रेजेंट एब्सेंट में, भाई आप एब्सेंट मार्क क्यों करेंगे, आपको पी पे ही मार्क करना, एब्सेंट आप मार्क कर रहे हैं बैठ के वहीं पे। तो आप याद करिएगा प्रेजेंट एब्सेंट में प्रेजेंट है, टेस्ट बुकलेट सीरीज में उसको गोला करिएगा जो भी सीरीज आपको मिली है, क्वेश्चन नंबर का सीरीज, और यहां पे आप टेस्ट बुकलेट का सीरियल नंबर लिखेंगे, जो आपको क्वेश्चन सीरीज मिलेगी उसका एक नंबर होगा।
आप ऐसे तिरछा करके देखेंगे तो उसमें एक नंबर लिखा होगा, वो नंबर आप यहां भरेंगे। और इसके साथ ही मैं आपको बता दें, आंसर शीट नंबर अब आपको भरनी है। आंसर शीट मतलब ओएमआर की, ओएमआर पे भी एक लिखा रहेगा, बारकोड के साथ लिखा रहता है। हम अगर आपको दिखाने की कोशिश करें, ये देखिएगा, दिस दिस नंबर, ये नंबर लिखा हुआ है, देख रहे हैं आप नीचे, ये नंबर आपको, ये आंसर शीट नंबर है मेरा, ये मुझे कहां भरना है, ये आंसर शीट नंबर भरना है। तो टेक्स्ट बुक सीरियल नंबर में मैंने टेक्स्ट बुक का पूरा सीरियल नंबर दिया, हर टेक्स्ट बुक का सीरियल नंबर अलग होगा और आंसर शीट नंबर मेरा यूनिक होगा, मेरे लिए होगा। इसको बहुत आराम से भरिएगा। सोचिए, यूपीएससी इसीलिए बार बार ये क्रॉस चेक्स रखती है ताकि कहीं अगर छोटी मोटी गलती हो ना तो यूपीएससी उतना संभाल भी लेगी, पर अगर आप ब्लंडरी कर देंगे तो कौन संभालेगा। यहाँ पे बहुत आराम से भरिएगा। अच्छा, कई लोग जल्दबाजी में होते हैं, अब यहां लिखा हुआ खुशी पांडे, ये जाके साइन कर दी है राजेश यादव जी में, ऐसा नहीं करना है। आप देख लीजिए ऊपर आपका नाम लिखा है, नीचे जहां हस्ताक्षर लिखा है वहां आपको अपना हस्ताक्षर करना है, कैंडिडेट सिग्नेचर आपको वहां करना है, किसी और वाले में मत करके उसका भी केस बिगड़ेगा, आपका भी बिगड़ेगा। बहुत आराम से एकदम वहां प्रेजेंट होके आपको ये करना है। अच्छा, दूसरा देखिए, इन्होंने वही सिग्नेचर इधर उधर कर दिया, रॉन्ग मार्किंग ऑफ प्रेजेंस। अब आप यहाँ पे प्रेजेंट थे, आपने एब्सेंट में मार्क कर दिया। अब जो लोग काटते हैं ओएमआर पे, जैसे आपने गोला कर दिया, अब उसको काट रहे हैं, उसका कोई मतलब नहीं है, वो ओएमआर खराब हो चुकी। दूसरा आपको बता दें, व्हाइटनर के इस्तेमाल करने से बस आपके मन की शांति है, व्हाइटनर को भी ओएमआर ठीक से नहीं लेता है या उसको डिटेक्ट कर ही लेगा वो। तो आप कोशिश मत करिए व्हाइटनर करें। कुछ लोग लेकर ऐसे ब्लेड से रगड़ने लगते हैं, बड़े एक्सपीरियंस लोग हैं, ब्लेड से रगड़ेंगे। कुछ लोग सीधे से वो लगाया सलाइवा और ऐसे रगड़ने लगे। कुछ लोग रबड़ लेकर बैठे रहते, रगड़ते रहते, अरे भैया फट जाएगा ओएमआर, कोई फायदा होगा नहीं, आराम से भरिए, क्या फायदा है। इसीलिए I wanted to talk about this. OMR के एक बहुत बड़ा डिलेमा आता है कि सर कब भरें और कैसे भरें। पहली चीज, एक सबसे बड़ा रूल हमने देखा है कि कुछ लोग होते हैं जो एकदम एंड में भरना चाहते हैं, वो एंड आते आते इतना लेट हो जाता है कि वो घबरा के कुछ भी भर देते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का टू में भर दिया, नाइनटीन का ट्वेंटी में भर दिया, गलत हो गया। आप जैसे जैसे क्वेश्चन सॉल्व करें, चूंकि आप राउंड वाइज करने वाले हैं, राउंड वन, राउंड टू, राउंड थ्री, तो राउंड वन में जो सॉल्व किया भरते चलिए, क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व भर दिया, क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व भर दिया, क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व भर दिया, ओएमआर पे कुछ दिखने लगे। ये हमारा मानना है। आप अगर चाहते हैं आप लास्ट वाला तरीका अपना सकते हैं कि मैं लास्ट में भरूंगा, पर हमने हमेशा उसमें देखा है कि लोग परेशान होते हैं। कुछ लोग होते हैं कि हर दस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के बाद भरूंगा। ए भैया ऐसा है कि दस क्वेश्चन कब जाके आपका पूरा होगा पता नहीं, क्योंकि वो यूपीएससी का राउंड आप लगा रहे हैं, पहले राउंड में तो क्वेश्चन मिलने से नहीं मिलता है। तो आप कोशिश करिए क्वेश्चन नंबर, अगर पहला क्वेश्चन मेरा ट्वेल्थ मुझे मिला सॉल्व करने आया तो मैं ट्वेल्थ भरूंगा पहले, फिर थर्टीन भरूंगा। वैसे अमूमन हम क्या करते थे, सौ से एक पर आते हैं, तो क्या होता है मन में एक साइकोलॉजिकल रहता है, पहले सौ को भर दिया, नाइनटी भर दिया, अरे मेरा जल्दी हो रहा है पेपर, ये भी हो सकता है।
अच्छा, कैसे भरना है? एक तो पूरा भरना है, आप एक पेन ऐसी चुनिए, यहाँ पे चूंकि मुझे लिखना नहीं, भरना है बस, तो पेन मेरी थोड़ी सी अगर मोटी हो, मतलब 0.5 mm से ज्यादा हो या 0.5 mm हो तो भी चलेगा। अब आप भरेंगे ना तो आराम से भर पाएंगे। तो गाढ़ी पेन हो, मोटी पेन हो, उसको आराम से आप OMR पे चलाइए, वो आराम से भर देगी। ब्लैक बॉल पॉइंट होना चाहिए, ब्लू लेकर मत जाइएगा, ब्लू रख लीजिए, पेंसिल रख लीजिए, अलग बात है, पर ब्लैक बॉल पॉइंट पेन वहां लेकर आपको जाना पड़ेगा और उसको फिर आप भरना चालू करिए। इन सब चीजों का ध्यान रखिएगा और OMR में गलती मत करिएगा, नहीं तो आपका पूरा मेहनत खराब हो सकता है। क्योंकि अब एग्जाम आ गया है, मस्त रहिए, खुश रहिए, आराम से सोइए। जिनको नींद नहीं आ रही है वो भागने निकल जाया करिए, भाग कर आया करिए, फिर सो जाया करिए। और इसी के साथ हम आपसे विदा भी लेंगे। आपकी फोटोग्राफ अब हमें यहाँ पे चाहिए, तो बड़ी मेहनत की है आपने और हम आपकी फोटोग्राफ यहाँ देखना चाहेंगे। समस्या आपकी समाधान हमारा। 15 Months का हम कोर्स ऑफर कर रहे हैं 29999 में, तो याद रखिएगा आप इसको ले सकते हैं। CMC कोड में दो बैच आपको मिल सकता है। Aarambh Batch है जो जून 12 से चालू है, जून 8 से मेरा Triumph English बैच चालू है। Mission IAS batch 2026 running by, आप इसको भी देख सकते हैं, ये भी चालू आपका 15 से होने वाला है, जुड़ सकते हैं। अश्योरेंस, अगर आप 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप प्रीलिम्स निकालिए, मेंस हम साथ देंगे, मेंस निकालिए, इंटरव्यू हम साथ देंगे, और आपका नहीं हुआ तो हम पूरा पैसा भी वापस देंगे। Unacademy Inspire where the toppers are giving you lot of ideas and tips, attend कर सकते हैं। और जून ऑप्शनल कार्निवल हमारा चालू हो चुका है, ऑप्शनल आप जुड़ सकते हैं। प्लस जिनका ज्योग्राफी ऑप्शनल हो एक बार जरूर संपर्क कर लें, आपको कुछ अच्छी चीजें हम बताएंगे और एक बढ़िया कोर्स आपके लिए लेकर आ रहे हैं वो बताएंगे। That would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद।